तीन और चार अगस्त 2020 कुंभ राशि लाख कष्ट सहने के बाद बजरंगबली करेंगे संकट से मुक्त। दोस्तों, ज्योतिष के जानकारों के अनुसार ग्रहों की स्थिति में लगातार बदलाव होने के कारण व्यक्ति का जीवन समय के अनुसार लगातार प्रभावित होता रहता है। कभी व्यक्ति का जीवन खुशहाली पूर्वक व्यतीत होता है तो कभी जीवन में परेशानियां आने लगती हैं। व्यक्ति के जीवन का उतार चढ़ाव ग्रहों की चाल पर निर्भर करता है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। तीन और चार अगस्त के दिन बजरंगबली आपके सभी संकट दूर करने वाले हैं। आपको अपने खास कामों में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। आपका मनोबल मजबूत रहेगा। स्वास्थ्य संबंधित परेशानियों से छुटकारा मिल सकता है। पारिवारिक जीवन में चल रहा तनाव खत्म होगा। शादीशुदा जिंदगी में ढेरों खुशियां आएगी। इस राशि के लोग अपने लव पार्टनर के साथ बेहतरीन समय व्यतीत करने वाले हैं। घरेलू सुख साधनों में बढ़ोतरी होगी। आमदनी के मार्ग हासिल हो सकते हैं। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और बजरंगबली जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय बजरंगबली जी लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कुंभ राशि की सामान्य राशिफल के बारे में। परिवार के सभी लोगों के बीच आपसी तालमेल अच्छे होंगे। कोई पुराना वाद विवाद खत्म हो सकता है। नया वाहन और मकान खरीदने के योग भी बन सकते हैं। बिजनेस से जुड़े हुए लोगों को अच्छा मुनाफा मिलेगा। भाग्य के सहारे आपको कई सुनहरे अवसर हाथ लग सकते हैं। आप अपने कामकाज से संतुष्ट रहेंगे। प्रेमियों के जीवन में चल रही निराशा दूर होगी। आप अपनी योजनाओं को ठीक प्रकार से पूरा करेंगे। कार्यस्थल के परिस्थितियां आपके पक्ष में रहेगी। आप नए नए पकवान का मजा भी ले सकते हैं। दोस्तों से फोन पर बातचीत करके आप काफी खुश होंगे। इस राशि वाले लोगों को अपने व्यापार में भारी मुनाफा मिलने के योग बन रहे हैं। भागीदारियों का पूरा सहयोग मिलेगा। आपके द्वारा की गई यात्रा सुखद रहेगी। दोस्तों, आप बात करते हैं कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में। आपके कामकाज के तरीकों में उतार चढ़ाव की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। आप अपना कार्य समझदारी पूर्वक कीजिए। किसी भी काम में आप जल्दबाजी ना करें, अन्यथा आपकी मेहनत विफल हो सकती है। शादीशुदा जिंदगी को लेकर आप काफी चिंतित रहेंगे। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर तकरार हो सकती है। प्रेमियों का समय अच्छा रहेगा। आप जरूरत से ज्यादा जज्बाती ना हो। ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से आपको नुकसान हो सकता है। आपको अपनी संतान की गतिविधियों पर ध्यान देने की जरूरत है। सामाजिक क्षेत्र में नए लोगों से बातचीत आगे बढ़ सकती है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की धन राशिफल के बारे में। खुद के लिए और अपने कार्यक्रमों के लिए समय निकालें।
आपका शारीरिक नियंत्रण और परिश्रम आपको आगे तक लेकर जाएगा। आपके ग्रह बता रहे हैं कि आपको खराब स्वास्थ्य के कारण मेडिकल जांच का सामना करना पड़ सकता है। विनाश के डर से खुलकर जीना ना छोड़े। जीवन के इस पड़ाव से आप नए क्षितिज को देख सकते हैं। हो सकता है कि आपके नए विचार या योजनाएं सफल ना हो, लेकिन साहसिक या जोखिम भरे कार्य आपके कार्ड में हैं। यह समय आत्मनिरीक्षण का है और आपका खुद पर नियंत्रण है। अच्छा सोचने से अच्छा काम करना सबसे बेहतर होता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की करियर राशिफल के बारे में। कार्यक्षेत्र में आपको अपनी सीमाओं को जानना चाहिए। अगर काम आपकी सोच के अनुसार ना भी चले तो भी परेशान ना हो। ये सारी परेशानियां अस्थायी हैं, जो कि समय के साथ अपने आप ही खत्म हो जाएगी। आपकी मेहनत और लगन आपके करियर को बहुत ऊंचाइयों पर ले जाएगी और आपको बहुत ही बड़ा लाभ भी होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की लव राशिफल के बारे में। जीवन की तन्हाई या अकेलेपन से निजात पाने के लिए प्रेम के रंगों में खो जाए। यह समय आराम, आनंद और भोग करने का है, जहां आपके निस्वार्थ प्रेम और चाहत को देखकर हर कोई आपकी तारीफ किए बिना नहीं रह पाएगा। आत्मविश्लेषण और अपने विचारों व्यवस्थित करने के लिए समय उपयुक्त है। अधिक उत्साह में आकर कोई भी काम करने या निर्णय लेने से बचें। अपने इश्क का प्रणाम देने के लिए भी तैयार रहे। इसके लिए अपने प्यार को कुछ उपहार दें या उसके लिए कुछ खास करना ना भूलें। दोस्तों, अब बात करते हैं कुंभ राशि की स्वास्थ्य राशिफल के बारे में। आप शारीरिक और मानसिक तौर से अच्छा महसूस करेंगे, कोई बड़ी रुकावट नहीं आएगी। आपको दर्द जैसी तकलीफ भी नहीं होगी और आपका मन भी अच्छा रहेगा। आज के दिन बस अच्छी सेहत पर ध्यान दें। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं व्यक्ति के कुछ आदतों के बारे में जिससे वह अपने जीवन में कभी भी धनवान नहीं बन सकता। दोस्तों, हिंदू धर्म में कई ऐसी बातें हैं जिसको काफी ज्यादा गंभीरता से भी लिया जाता है और बहुत सारी बातें ऐसी भी हैं जो कि निश्चित रूप से हमारे जीवन में काफी ज्यादा महत्व रखती हैं। तो और उनसे संबंधित कई ऐसे भी कथन हैं जो काफी हद तक सही भी होते हैं। हमारे शास्त्रों में भी बताया गया है कि हर इंसान के अंदर कई ऐसी छोटी-छोटी आदतें होती हैं जो उसे नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उन आदतों की वजह से उसके पास सुख समृद्धि या कह लीजिए लक्ष्मी का वास नहीं रहता, जिसकी वजह से वो धनवान नहीं बन पाता।
आज हम आपको व्यक्ति की कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताने जा रहे हैं जो न सिर्फ हमारे बड़े बूढ़े कहते हैं, बल्कि हमारे शास्त्रों में भी साफ-साफ उल्लेखित है कि किसी भी व्यक्ति की इस तरह की आदतें उसे हमेशा गरीब ही बनाकर रखती है। तो चलिए जानते हैं उन आदतों के बारे में। हमारे शास्त्रों में इस बात का साफ-साफ उल्लेख किया गया है कि यदि आप प्रतिदिन उठने के बाद अपने बिस्तर को साफ नहीं करते तो ऐसा करने की वजह से आपके घर में हमेशा दरिद्रता का वास रहता है। इसलिए बताया जाता है कि प्रतिदिन नियम से घर की साफ सफाई के साथ-साथ अपने बिस्तर को भी साफ करना चाहिए। न सिर्फ शास्त्रों में बल्कि हमारे रोजाना जीवन में भी साफ सफाई का काफी ज्यादा महत्व होता है। और तो और आपको बताते चले कि अगर आप अपने बैठने या घर के आसपास कहीं जगह पर अक्सर थूकते हैं तो ऐसा करने से भी दरिद्रता आती है। आपको बता दें कि शास्त्रों के अनुसार बताया गया है कि ऐसा करने से माँ लक्ष्मी नाराज होती हैं और आपके घर में कभी भी संपन्नता नहीं आती। बताते कि जब भी आप खाना खा लेते हैं तो उसके बाद यह प्रयास करें कि आपके घर में झूठे बर्तनों को ज़्यादा देर तक ना रखे। ऐसा माना जाता है कि इसकी वजह से घर में तथा भवन स्वामी पर शनि का प्रभाव पड़ता है। माँ लक्ष्मी को साफ सफाई ज़्यादा पसंद है और अगर आपके घर में झूठे बर्तन या फिर गंदगी रहती है तो इससे माँ लक्ष्मी रूठ हो जाती हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा में कोई भी भारी चीज़ों को नहीं रखना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि ऐसा करने से इंसान का भाग्य उसका साथ छोड़ देता है और तकरीबन लगभग सभी मौकों पर उसे नाकामी ही मिलती है। आपको यह भी बता दें कि शास्त्रों में इस बात का साफ-साफ उल्लेख किया गया है कि घर में कभी भी सूर्यास्त के बाद झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। बता दें कि ऐसा करना बेहद ही अशुभ होता है और ऐसा करने की वजह से आपके घर से सारी खुशियां समाप्त होने लगती हैं। तो दोस्तों, यह थी कुछ आदतें जो कि हमें इंसान को बदलना चाहिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।